कथा साहित्य में आपका स्वागत है। आइए आज चलते हैं अंजू खरबंदा जी के संस्मरणों की दुनिया में। पहला संस्मरण है घड़ी साज। हमारे घर का ठीक सामने वाला घर सरला आंटी का था। नाम अनुरूप ही सरल, सहृदयी, ममतामयी। वे दोनों पति पत्नी घड़ी साज थे। अंकल भी बेहद मिलनसार, हंसमुख और मृदुभाषी। उन्होंने आगे का कमरा घड़ी रिपेयरिंग के लिए रखा हुआ था। खूब बड़ा सा टेबल, उस पर रखी छोटी छोटी चींटियां यानी प्लकर। मेरा आठ नौ वर्षीय जिज्ञासु मन लाख मना करने पर भी उस और ही रहता। जब मैं उस कमरे में जाती तो देखती अंकल एक आंख पर नन्ही सी दूरबीन फंसाए घड़ियों की दुनिया में खोए हैं। मैं चुपचाप जाकर खड़ी हो जाती और उत्सुकता से उन्हें घड़ियां ठीक करते देखती रहती। वो इतनी तन्मयता से अपने काम में लीन होते कि उन्हें भान ही ना होता कि मैं टुकुर टुकुर उन्हें ताक रही हूँ। कुछ देर बाद आंखों को आराम देने के लिए या फिर कोई और प्लकर ढूंढने के लिए वो अपनी नज़र इधर उधर घुमाते तो मुझे देख हंस पड़ते। देखना चाहती हो मैं कैसे काम करता हूँ? हाँ। मेरे चेहरे पर मनचाही मुराद पूरी होने जैसी खुशी झलक उठती। फिर ऊंचे स्टूल की ओर इशारा करते हुए पूछते, इस पर बैठ पाओगी? मैं झट उछल कर जल्दी से ऐसे बैठ जाती जैसे वे मेरे स्टूल पर ना चढ़ पाने पर कमरे से भगा देंगे। वे पल भर को मुस्कुराते और फिर तल्लीनता से अपने काम में जुट जाते। तू फिर आ गई? चाय बनाने गई आंटी कमरे में घुसते ही मेरी ओर देख भौहें ऊपर कर अपनी मधुर आवाज में पूछती और फिर मेरे बगल वाले स्टूल पर आ बैठती। धीरे से मेरे बालों में उंगलियां फिराते हुए पूछती, कुछ खाएगी? ना। बस देखेगी कि अंकल कैसे काम करते हैं। हाँ, मैं धीमे से कहती। मेरे पास रहेगी? ना। क्यों? मैं चुपचाप बैठी रहती। एक दिन मेरा बाल मन उत्सुकतावश प्रश्न कर बैठा, आंटी मेरी मम्मी के तो पांच बच्चे हैं, आपका एक भी नहीं, ऐसा क्यों? अंकल आंटी का खिला चेहरा एकदम मुरझा गया। उफ, कितनी बेवकूफ थी ना मैं। बचपने में देवता स्वरूप अंकल आंटी का दिल दुखा दिया, भले ही अनजाने ही सही। सॉरी सरला आंटी, अब कभी किसी मोड़ पर आपसे मुलाकात हुई तो मैं सहर्ष आपको माँ ही बुलाऊंगी। बहुत ही प्यारे संस्मरण के बाद हम आगे बढ़ते हैं अगले संस्मरण की ओर, जिसका शीर्षक है सिकंदर की दुकान।
किस्सा कोताह पत्रिका प्राप्त होते ही सबसे पहले कथा संपादकीय पढ़ा। एक सौ का नोट। मक्खन भाई के बारे में पढ़ते पढ़ते सिकंदर की दुकान बरबस ही आंखों के आगे घूम गई, जो हमारे क्षेत्र की सबसे मशहूर दुकान है। जहां तक याद पड़ता है, बचपन से उस दुकान से सामान ले रही हूँ। स्कूल, कॉलेज, शादी, अधिकतर शॉपिंग उसी दुकान से होती रही। जन्म से लेकर मरण, यानी कि हर तरह का सामान वहाँ सहज उपलब्ध है। बच्चा पैदा हो तो खिलौने से लेकर बेबी सूट, शादी ब्याह हो तो श्रृंगार के सामान से लेकर खूबसूरत घड़ी खरौली, हवन के लिए सामग्री से लेकर पंडित जी के कपड़ों तक हर सामान पल भर में हाजिर, और वो भी बहुत ही किफ़ायती दामों पर। आप एक बार उनकी दुकान का हाल देख लें तो सकपका जाएं कि इस जन्म में सामान मिलेगा भी या नहीं। सारा सामान एक पर एक गुत्थम गुत्था, जहां तक नजर जाए सामान ही सामान। काउंटर पर खड़े सभी ग्राहक सिर्फ एक ही बात बोलते हैं, वीर जी पहले मेरा सामान दे दो, पहले मेरा। जो सामान पूछो ये यहाँ मिलेगा तो मुस्कुराकर जवाब मिलता है, क्यों नहीं मिलेगा मर जानिए। वो भाई साहब सबका सामान सुनते अंदर जाते और कुछ ही पल में दोनों हाथों में ढेरों सामान लिए अवतरित हो जाते। ये आपका, ये आपका और ये आपका। हम आश्चर्यचकित उन्हें देखते ही रह जाते। सिर्फ पिता पुत्र ही पूरी दुकान को संभालते। पिताजी की मृत्यु के बाद पूरी दुकान का रेनोवेशन कराया गया और तीन चार लड़कियां मदद के लिए रखीं। काउंटर भाई बहन मिलकर संभालते हैं और बाकी काम वे लड़कियां। चलिए अब अगले संस्मरण की ओर बढ़ते हैं। अगले संस्मरण का शीर्षक है दिमाग की लाइब्रेरी। आज दो सौ किताबें आई बाइंडिंग के लिए। रस्सी खोलते हुए मेरी नजरें हिंदी की किताबों में उलझी थी। जल्दी करो, परसों तक बाइंडिंग करके वापस करनी है, अर्जेंट ऑर्डर है, पापा जी ने आवाज़ लगाई। जी पापा जी। मैंने झटपट रस्सी खोल किताबें साइज के हिसाब से छंटाई कर अलग अलग रखने लगी। बार बार नजरें हिंदी की राष्ट्र भारती पुस्तक पर ठहर जाती। पापा जी किताबों के साइज के हिसाब से ब्राउन पेपर काट कर किताब पर चिपकाने और चेपी लगाने का निर्देश देकर दुकान पर चले गए। अवसर पाते ही मैंने फटाफट हिंदी की एक किताब ढेर से खींच ली और पढ़ने में तल्लीन हो गई। पढ़ने का पागलपन इतना कि हिंदी की कोई किताब देखी नहीं और पढ़ने के लिए दीवानी हुई नहीं। पढ़ने की धुन ने दिमाग की लाइब्रेरी इतनी बड़ी कर दी थी कि खुद कक्षा आठवीं में होकर नौवीं दसवीं तक की सारी किताबें पढ़ चुकी थी।
ये आदत आई कहाँ से? माँ तो अंगीठी पर रोटी बनाते हुए भी पैरों में नॉवेल दबाकर पढ़ती रही। एक दिन में एक नॉवेल खत्म। अंजू, अरे अंजू, कहाँ हो? कितना काम हो गया भाई? काम तो ज्यों का त्यों पड़ा था। पापा जी की आवाज़ सुनते ही मैं सकपका गई। कुछ समझ ना आया तो झट तख्त पोश के नीचे दुबक गई। किताब हाथ में ही रह गई। पापा जी कमरे में आते उससे पहले ही घर के बाहर से आवाज़ आई, राम राम भाटिया जी, यहाँ से निकल रहा था तो सोचा मिलता चलूं। बहुत अच्छा किया अरोड़ा जी, आओ जी आओ, अंदर आओ, कहते हुए पापा जी उन्हें बैठक में ले गए और गपशप में लग गए। मेरी जान में जान आई और झट पलंग के नीचे से निकलकर ऐसे काम में लग गई मानो घंटों से वहीं बैठी हूँ। घंटे भर बाद जब पापा जी कमरे में आए तो मेरी पीठ ठोकते हुए बोले, शाबाश मेरी रानी बेटी, अब जाकर खेल, तब तक मैं गत्ता काटकर किताबों पर लगाता हूँ, फिर साथ साथ खाना खाएंगे। जी पापा जी, आज्ञाकारी बेटी की तरह मैं धीरे से बोली और पापा जी को गलबहियां डाल दी। बिन माँ की बेटी के लिए पापा जी की मुस्कुराहट ही तो उसके जीवन का आधार है। पापा जी ने स्नेहपूर्वक मेरी ओर देखा तो मैंने भीग आई आंखों को पोंछ झट मुस्कुराहट ओढ़ गली में स्टापू खेलने को कहकर भाग गई। संस्मरणों की दुनिया बहुत ही अजीब होती है, कभी हंसाती है, कभी रुलाती है और याद बनकर हमेशा साथ रहती है। अंजू खरबंदा जी के लिखे ये प्यारे से संस्मरण आप आगे भी सुनते रहिएगा। अब मुझे विदा दीजिएगा और कथा साहित्य के साथ हमेशा अपना साथ बनाए रखिएगा। धन्यवाद।